सभी बच्चों को मेरा नमस्कार। आज हम बात कर रहे हैं class eleventh NCERT principle of mathematical induction mathematics class eleventh. अच्छा, उल्टा बोल गए, चलिए समझ में तो आ गया ना आपको। देखिए, प्रिंसिपल ऑफ Mathematical Induction का इंट्रोडक्टिव वीडियो हम अपलोड कर चुके हैं, 1 टू 8 question number upload कर चुके हैं, 9 टू 16 अपलोड कर चुके हैं। आज हम 17 से स्टार्ट करने जा रहे हैं। अगर आप इस वीडियो पे पहुंच गए हैं तो ये मान लीजिए कि आपने उसका कंसेप्ट पढ़ लिया होगा, इसलिए उसको हम बताने की ज़रूरत नहीं समझते हैं, ठीक है। ये R.D.SHarma का 8th क्वेश्चन भी है, क्योंकि आरडी के जो वीडियो है उसमें यही क्वेश्चन आएगा। अब बार-बार उसको हम नहीं शूट करेंगे, रिकॉर्ड करेंगे, आरडी में भी यही अपलोड होगा। देखिए, mathematical of sorry principle of Mathematical Induction में करते क्या है, बताया गया था कि किसी सीरीज को आपको प्रूफ करना है तो सीरीज को प्रूफ करने के दो तरीके हैं। या तो मुझे उस सीरीज की जानकारी हो कि वो अर्थमेटिक प्रोग्रेशन है, ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन है, हार्मोनिक है, एक्सपोनेंशियल है, क्या है, हम डिराइव कर लेंगे। अदरवाइज हम टेस्ट करते हैं कि भाई ये सही है या गलत है। तो टेस्ट करने के हमने क्या बताए थे कि पहला स्टेप आप लेते हैं step 1 for n is equal to 1। Step 1 में आप क्या करेंगे, n is equal to 1 पे इसको टेस्ट करते हैं। 1 का मतलब 1 स्टेप, पहला स्टेप। तो एल एच एस की वैल्यू यहां से क्या निकली है, एल एच एस की वैल्यू आएगी 1 अपान थ्री इंटू फाइव, या इंटू है, डेसिमल नहीं है, ध्यान रखिएगा, यानी 1 अपान पंद्रह। तो अगर आर एच एस की वैल्यू भी n is equal to 1 पे यही आती है तो हम कहेंगे कि दिस एक्सप्रेशन या this statement is correct for the value of n is equal to 1। अब हम आर एच एस में भी n को 1 रखते हैं, तो जब यहां पर n को 1 रखोगे तो what will be its value, it will become 1 upon three into two into one, यानी टू प्लस थ्री फाइव। आपको दिख रहा है 1 अपान फिफ्टीन आ रहा है। तो आप क्या कहेंगे कि L H S is equal to R H S, so given statement is true, given statement is true for n is equal to 1। यानी पहली वैल्यू के लिए n की वैल्यू, भाई ये फर्स्ट स्टेप है, ये सेकंड टर्म है, ये थर्ड टर्म होगा, फिर n टर्म होगा, तभी तो इसकी वैल्यू आई है ना। तो हमने कहा भाई 1 के लिए सही है, ठीक है। इसके बाद दूसरा स्टेटमेंट क्या होता है, दूसरा स्टेज होती है कोई भी एक अननोन वैल्यू आप मान लीजिए के, और आप कह दीजिए कि ये जो स्टेटमेंट दिया है वो उस वैल्यू के लिए सही है। तो हमने स्टेप 2 में क्या माना, हम उसको प्रूफ नहीं करेंगे, हम कहेंगे let this statement, this statement is true for n is equal to k। पे हमने बताया था कि आपको तीन बैरियर, राइटिंग गंदी है हमारी, लेकिन कंटेंट ठीक होगा, आपको हेल्प करेगा। और अगर आपको लगे कि आपको आपके लिए हेल्पफुल है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करना आप जानते हैं कैसे किया जाता है, रेस्ट आप सब जानते हैं, ज़्यादा कहने की ज़रूरत नहीं है। तो हमने कहा ये स्टेटमेंट सही है n is equal to k के लिए। इस बैरियर पे हम इसको टेस्ट नहीं करेंगे, तो n को जब k रखेंगे तो क्या आएगा, <clears throat> one upon three into five plus one upon five into seven plus so on plus one upon n को k रखो तो आएगा two k plus one into two k plus three is equal to. तो हमने कहा ये स्टेटमेंट k के लिए सही मान लेते हैं, ठीक है। तो मैंने क्या किया, यहाँ n को k रख दिया तो ये क्या बन गया, one upon three into five, one upon five into seven और one upon two k plus one into two k plus three is equal to k upon two three k plus one, three two k plus three. हमने चेक नहीं किया, हमने ये मान लिया कि ये स्टेटमेंट सही है, ठीक है। अब तीसरा स्टेप क्या होता है भाई, किसी गाड़ी को चेक करने के लिए तीन बैरियर होते हैं ना। पहला बैरियर वन चेक किया हमने उसको कि it is correct और नॉट. सेकेंड बैरियर एक अननोन वैल्यू के, उस पर हमने मान लिया सही है, उसको चेक नहीं किया। और इसके बाद स्टेप थ्री पे क्या करेंगे हम, के के जस्ट बाद for n is equal to k plus one पे चेक करने जा रहे हैं। जरा देखिएगा, अलग अलग टीचर का अलग अलग अंदाज है। हमने कहा <clears throat> इसका लेफ्ट हैंड साइड हम लेंगे, n को k प्लस वन रखेंगे, राइट हैंड साइड में अपने आप n को k प्लस वन आ जाना चाहिए n की जगह, ठीक है। कुछ लोग क्या करते हैं, इधर भी k प्लस वन लिखते हैं, उधर भी k प्लस वन लिखते हैं और दोनों साइड को इक्वल कर देते हैं। तो जहां पर इनइक्वलिटी की प्रॉब्लम्स आएंगी वहां तो साथ लेना पड़ेगा, लेकिन हम यहां नहीं ऐसा करेंगे। हम क्या करेंगे, taking L H S of equation one, taking left hand side of equation one, equation one का एल एच एस ले लिया for n is equal to k plus one, तो n को रख दिया हमने k प्लस वन। ध्यान से समझिएगा, ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा one upon three into five plus one upon five into seven plus so on plus, देखो जब आप n को k प्लस वन लिखोगे तो यहां जरा क्या आएगा, ये आएगा टू, n को लिखेंगे k plus one plus one, bracket खोलोगे तो क्या आएगा, टू के प्लस थ्री आएगा, भाई टू के प्लस टू आएगा और एक वन पहले से दिया हुआ है, तो ये एक ब्रैकेट में आ जाएगा टू के प्लस थ्री और इस वाले में दो ज़्यादा हो जाएगा, टू प्लस हो जाएगा, तो आएगा टू के प्लस फाइव। अब देखिए आर एच एस में अपने आप एन की जगह के प्लस वन आ जाना चाहिए अपने आप, और इसके लिए इस बैरियर का इस्तेमाल करेंगे, इस वैल्यू का, तो इसके पहले वैल्यू क्या होगी लिखना पड़ेगा। तो पहले वैल्यू देखिए क्या हो रही है, इधर से थ्री से फाइव हुआ, यानी तीन से फाइव आने में टू बढ़ गया, तो उल्टा आएंगे तो टू कम हो जाएगा, तो इसमें टू कम करो क्या आएगा, टू के प्लस वन, इसमें टू कम करो टू के प्लस थ्री, तो एक्चुअली यही आएगा। ठीक है, तो इसके पहले का स्टेप लिखो जरा, तो वन अपान टू के प्लस वन एक ब्रैकेट में और टू के प्लस थ्री एक ब्रैकेट में। जरा यहां से लेकर के यहां तक देखिए पूरा, आपको ये दिख रहा नहीं दिख रहा, तो इसकी जगह क्या ले सकते हैं, ये ले सकते हैं ना, क्योंकि इसका इस्तेमाल भी करना है। तो आप क्या करेंगे, यूजिंग इक्वेशन वन, इक्वेशन वन का इस्तेमाल, सॉरी इक्वेशन टू का इस्तेमाल हम कर रहे हैं। तो यहां से लेकर के यहां तक क्या लिखेंगे, ये पूरा स्टेप लिखेंगे, क्या आएगा, के अपान टू थ्री टू के प्लस थ्री और प्लस ये पहले से लिखा हुआ है, तो ये क्या हो जाएगा वन अपान टू के प्लस थ्री और दूसरा ब्रैकेट आएगा टू के प्लस फाइव। अब देखिए हम इसको सॉल्व करेंगे, वो एक बात की बात है, हमको लाना क्या है, हमको कैलकुलेट होने के बाद में इस इक्वेशन में आर एच एस में एन की जगह के प्लस वन आ जाना चाहिए। अच्छा, अगर मैं एन को के प्लस वन लिख करके चेक करता हूं तो आ क्या रहा है, यहां पर के प्लस वन आ रहा नहीं आ रहा, आप कहेंगे आ रहा है। अच्छा, यहां पर थ्री आएगा, अगर मैं एन की जगह के प्लस वन लिखूं तो आप मैथमेटिक्स करिएगा, भाई इंटर के स्टूडेंट है, ये मान लेते हैं कितना कैलकुलेशन आपको आता है। तो जब ब्रैकेट खोलोगे तो आएगा टू के प्लस टू प्लस थ्री, तो एक्चुअली में ये आएगा टू के plus five. I am right? Yes, I am absolutely right. English बोल रहा हूँ <laughs> बोल लेता हूँ, कम बोलता हूँ। तो यानी कि अगर इसको हम कैलकुलेट करें तो दिस वैल्यू शुड कम। देखते हैं कैलकुलेट करके क्या आता है। तो चूंकि जगह नहीं है इसलिए हम यहाँ से लिखना शुरू कर रहे हैं। ठीक, देखिए वीडियो पॉज करके पहले आप अपना कैलकुलेशन खुद करिएगा, इसके बाद देखिएगा। देखिए यहाँ पर एलसीएम क्या दिख रहा है, यहाँ पर एलसीएम दिख रहा है three, two के प्लस थ्री, टू के प्लस फाइव। यहाँ पर थ्री है, टू के प्लस थ्री है, तो इसका यहाँ से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो के के साथ मल्टीप्लाई किसका हो रहा है, टू के प्लस फाइव का हो रहा है, <clears throat> प्लस यहाँ पर थ्री हो जाएगा, यही आएगा ना, क्योंकि टू के प्लस थ्री है इसके पास, टू के प्लस फाइव है इसके पास, थ्री नहीं है, तो थ्री से मल्टीप्लाई हो जाएगा। अब इसको कैलकुलेट कर लीजिएगा, अपने आप जो रिजल्ट आना होगा वो आ जाएगा। तो इसको खोलो ब्रैकेट को, तो ये क्या आएगा, टू के स्क्वायर प्लस फाइव के प्लस थ्री अपान थ्री, टू के प्लस थ्री, in bracket two k plus five. अब आपको स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म करके फैक्टर्स करने आते होंगे। थ्री टू जा फाइव, थ्री प्लस टू करेंगे तो फाइव आएगा, तो इसको क्या लिखेंगे, इसको लिखेंगे two k square plus two k plus three k plus three upon three into two k plus three. बस राइटिंग थोड़ी गंदी है और सब बढ़िया है, नहीं मतलब और बढ़िया मतलब दिखना चाहिए यहाँ पर। यहाँ से टू के कॉमन ले लो, <clears throat> ले लिया कॉमन, अंदर क्या बचेगा, के प्लस वन बचेगा, के प्लस वन बच गया, प्लस यहाँ से क्या कॉमन है, three. Splitting the middle term वाले नाइन्थ और टेंथ में आपने फैक्टर पढ़े होंगे, ठीक है, इसलिए हम डायरेक्ट बता रहे हैं। यहाँ से थ्री कॉमन ले लेंगे, यहाँ आएगा के प्लस वन अपान यहाँ क्या है three into two k plus three in one bracket और two k plus five in other bracket. यहाँ से के प्लस वन कॉमन, अंदर क्या बचेगा two k plus three upon three into two k plus three in bracket two k plus five. आपको दिख रहा होगा ये कैंसिल हो जाएगा, तो ये आएगा k plus one upon three into two k plus five. अभी हम बता चुके हैं कि अगर हम राइट हैंड साइड में एन की जगह के प्लस वन लिखते तो the same result will come. It means it is equal to R H S. So लिखेंगे, so given statement is true for n is equal to k plus 1, it means it is true for all the values of n. So this is the question number 17. Note down. I think method आप इसके पहले पढ़ चुके हैं, इससे दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है, नोट करिए।